Hello friends, welcome to MRK study. देखिए यहाँ पे हम डीआरडीओ की सेप्टम 10 की बात करेंगे, जो 2022 का जो पेपर है, आज का पेपर जो एनालिसिस हुआ था उसमें फिजिक्स के जो न्यूमेरिकल सबसे ज़्यादा पूछे गए थे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे फिजिक्स के कुछ फॉर्मूले इंपॉर्टेंट आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, तो सारे एक बार में फॉर्मूले हम देख लेते हैं, ठीक है। तो पूरा वीडियो देखिएगा, इंपॉर्टेंट रहेगा, कम से कम 7 से 8 क्वेश्चन या 10 क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे फॉर्मूले पे, ठीक है। तो मैंने सारे फॉर्मूले इतने देर में आपको लिख के मतलब लिख लिए हैं, वो मैंने आपको बता दे रहा हूँ, तो एक बार लिख लेना या फिर वीडियो को पूरा एक बार रिवाइज कर लेना। जैसे मान लो दर्पण का, जैसे मिरर का फॉर्मूला आता है ना, मिरर, मिरर का फॉर्मूला, जैसे दर्पण का formula one upon U plus one upon V plus one upon F होता है, ठीक है। नंबर डाल दे रहा हूँ, ठीक है। दूसरा फॉर्मूला यहाँ पे एफ बराबर आर बाई टू होता है, आर बाई टू जो फोकस डिस्टेंस या फोकल लेंथ का फॉर्मूला होता है, ठीक है। यहाँ पे और भी बात कर लेते हैं, जैसे मान लो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कुछ इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉनिक्स वाले फॉर्मूले की, ठीक है। जैसे मान लो कि आपको इलेक्ट, एक इलेक्ट्रॉन बराबर पूछा जाए तो one point plus minus one point six into ten to minus के उन्नीस कूलम होता है, ठीक है। सारे फॉर्मूले लिखा लिखा दे रहा हूँ जल्दी जल्दी। फिर इलेक्ट्रिक फील्ड पूछा जाता है, electric field, electric Hindi English Hindi English दोनों में करा रहा हूँ, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड होता है विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र। तो विद्युत क्षेत्र का फॉर्मूला E बराबर होता है यहाँ पे, E बराबर होता है यहाँ पे F अपॉन क्यू जीरो। ये होता है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स होता है, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स होता है, और Q होता है आपका चार्ज होता है, ठीक है। ये हो गया। इसका यूनिट जो पूछा जाता है, यूनिट यूनिट सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं, तो यूनिट देखो याद रखो वोल्ट पर मीटर होता है, ठीक है, वोल्ट पर मीटर, वोल्ट पर मीटर हो गया, या फिर न्यूटन पर कूलाम हो जाता है, ठीक है, और न्यूटन पर कूलाम, ठीक है, या फिर हिंदी में लिख दे रहा हूं न्यूटन पर कूलाम, ठीक है, ये चीज हो गई। एंड इसके बाद मैं आपको बता दूं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल पूछा जाता है, ठीक है, यहां पे लिख दे रहा हूं इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल का V बराबर W upon Q होता है, ठीक है, सबको पता होना चाहिए W upon Q होता है। एंड यहाँ पे जूल पर कूलाम, यहाँ पे इसका मात्रक होता है जूल पर कूलाम, ठीक है, जूल पर कूलाम या फिर वोल्ट होता है, ठीक है, ये वोल्ट होता है या फिर वोल्ट भी कह सकते हैं इसको, वोल्ट, वोल्ट। और ये अदिश राशि है, ठीक है, ये कैसी राशि है भाई, अदिश, ये भी आपको पूछा जा सकता है, ठीक है, ये हो गई। इसके बाद देखो सिक्स नंबर हम देखेंगे यहाँ पे। इसके बाद देखो कैपेसिटेंस पूछा जाता है, कैपेसिटेंस, कैपेसिटेंस क्या होता है? विद्युत धारता होती है, ठीक है, विद्युत धारता। तो विद्युत धारता का फॉर्मूला होता है C बराबर Q upon V, C बराबर Q upon V होता है। यहाँ पे C तो कैपेसिटेंस हो गया, Q आवेश हो गया, V हो गया हमारा वोल्ट। तो यहाँ पे कूलाम पर वोल्ट इसका यूनिट होता है, कूलाम पर वोल्ट लिख लेना भाई, कूलाम पर वोल्ट। और क्या हो जाएगा भाई? फैरड, ठीक है, और हमारा हो जाता है फैरड। ये आपका हो गया। सातवां देखो पॉइंट, सातवां पॉइंट हो जाएगा आपका इलेक्ट्रिक करंट का फॉर्मूला पूछा जाता है। Electric current, electric current Q बराबर एन ई, क्यू बराबर एन ई बराबर I T, ठीक है। यहाँ पे ये बहुत अच्छा एक वो है, यहाँ पे देखो क्यू हो गया तुम्हारा आवेश, चार्ज हो जाता है, ठीक है। क्यू क्या हो जाएगा हमारा आवेश चार्ज, आई बराबर करंट हो जाएगा। यहाँ पे करंट मतलब होता है आपका धारा, एंड यहाँ पे एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हो जाएंगे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो गया। और क्या बचा यहाँ पे, ई हो जाएगा एंड टी होगा टाइम, ठीक है, ये हो जाएगा आपका। तो इस तरीके से ये फॉर्मूले पूछे जाते हैं। और फॉर्मूले क्या हो जाएंगे, जगह है देख लें एक बार। चलो यहाँ पे जगह है थोड़ी सी, यहाँ पे देखो, यहाँ पे अगर रेजिस्टेंस आपको पूछा जाए, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस क्या होता है, आर होता है। अगर सीरीज में है, सीरीज मतलब श्रेणी क्रम में, श्रेणी क्रम, तो क्या होता है, आर बराबर क्या होता है, वन अपॉन आर, आर बराबर होता है R one plus R two, ठीक है। सीरीज क्रम में कैसा हो जाता है रेजिस्टेंस, इस तरीके से, ठीक है, ये आर वन हो गया, ये are to हो गया, क्लियर होगा नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा देखो, ये, ये पहला हो गया यहाँ पे, अगर पैरेलल हो जाता है आपका, पैरेलल, पैरेलल मतलब होता है समांतर, तो समांतर में देखो कैसा होता है, ये पॉइंट यहाँ पे, ये पॉइंट एंड यहाँ पे आपका इस तरीके से ये पॉइंट और यहाँ पे इस तरीके से, तो आर वन और यहाँ पे are to, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, one upon R one, R one, one upon R बराबर one upon R, R one plus one upon R two, ठीक है, ये आपका हो जाता है। यहाँ तक क्लियर देख लो भाई, कोई दिक्कत नहीं है। ये इलेक्ट्रॉनिक्स वाले फॉर्मूले जो मैंने आपको जल्दी से जल्दी से बता दिए हैं, ठीक है। और हम आगे देखते हैं और क्या क्या हो सकते हैं, ठीक है, और आगे देखते हैं, इसको साफ कर दे रहा हूं।
अब देखिए भाई, यहाँ पे करंट डेंसिटी का एक फॉर्मूला पूछा जाता है। करंट डेंसिटी मतलब होता है धारा घनत्व। तो धारा घनत्व का क्या हो जाएगा, जे बराबर आई अपॉन ए हो जाता है, ठीक है। ये एक फॉर्मूला है, इसका जो मात्रक होता है एम्पियर पर मीटर होता है, एम्पियर पर मीटर, ठीक है। इसका ये हो गया एक एम्पियर बारह, अगर एक एम्पियर बराबर आपको पूछा जाए, हैशटैग लगा दे रहा हूं, ठीक है, एक एम्पियर, एक एम्पियर बराबर तो एक कूलाम पर सेकंड होता है, एक कूलाम पर सेकंड, ठीक है, ये हो गया। एक वोल्ट बराबर आपको पूछा जाए, एक वोल्ट बराबर पूछा जाए तो जूल पर कूलाम हो जाएगा, जूल पर कूलाम, ठीक है, ये हो गया। एंड आप इसके बाद चलते हैं ओम्स लॉ, ओम्स लॉ, तो ओम्स लॉ से सबसे ज्यादा क्वेश्चन आता है, V equal to I R होता है, V equal to I R होता है, तो ये आपको याद रखना है। यहाँ पे सबसे ज्यादा मेन बात क्या है, तो V जो प्रोपोर्शनल होता है वो I के होता है, एंड V जो प्रोपोर्शनल होता है वो R के होता है, डायरेक्टली होता है, ठीक है। यहाँ पे देखो, अगर आप V बढ़ाओगे, V अगर आप बढ़ा रहे हो तो यहाँ पे धारा का मान जो होगा I, I current होगा वो भी बढ़ेगा, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। ऐसे ही अगर V आप बढ़ा रहे हो तो यहाँ पे R की वैल्यू भी बढ़ेगी। तो पूछा जाता है कि जब धारा का मान बढ़ाया जाता है, करंट की वैल्यू जब बढ़ा रहे हैं तो वोल्टेज हमारा बढ़ेगा, ठीक है, यहाँ पे वोल्टेज हमारा बढ़ेगा। ऐसे रेजिस्टेंस, यहाँ पे वोल्टेज बढ़ा रहे हैं तो रेजिस्टेंस भी हमारा यहाँ पे इस तरीके से बढ़ेगा, ठीक है। एक तो ये चीज हो गई। उसके बाद देखो यहाँ पे, हाँ देखो एक बात और आती है, और आई बराबर आपको पूछा जाए, देखो आई बराबर यहां से निकालोगे आप इस वाले समीकरण से, आई बराबर, आई बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पे V upon are हो जाएगा, ठीक है। तो आई जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर है, ठीक है, दिख रहा है ना यहाँ से। तो आर का मान अगर दुगना कर रहे हो, आर बराबर टू टाइम्स कर रहे हो आप, आर का मान दुगना कर रहे हो, ठीक है, तो क्या होगा, आई पे क्या इफेक्ट पड़ेगा बताइए। आर का मान दुगना कर रहे हो तो आई बराबर क्या हो जाएगा, आर, आर का मान दुगना कर दो, आर बराबर दो रख दिया मैंने, आई बराबर एक उट्टे दो हो जाएगा, आई बराबर क्या हो जाएगा, आई का मान हो जाएगा आधा, ठीक है, हाफ हो जाएगा। तो यहां से ये क्वेश्चन बनता है, ठीक है, ये सारे क्वेश्चन मैंने बता दिए हैं। और देखो एक आता है रेजिस्टिविटी, बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये।
रेजिस्टिविटी होती है प्रतिरोधकता, प्रतिरोधकता, ठीक है। अब यहाँ पे फॉर्मूला जो निकलता है R is equal to rho L by A होता है, ठीक है, रो एल बाई ए होता है यहाँ पे फॉर्मूला। अब यहाँ पे देखो आर जो है वो आर जो है वो प्रोपोर्शनल किसके है, रो के है, यहाँ पे हमें दिख रहा है। आर जो प्रोपोर्शनल है वो एल के भी है, ठीक है, और आर जो प्रोपोर्शनल है वन अपॉन ए के है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे यहाँ पे ध्यान रखना, और एल का एल का लंबाई का मान बढ़ाओगे तो रेजिस्टेंस भी यहाँ पे बढ़ेगा, रेजिस्टेंस है आर प्रतिरोध है, और एरिया का मान घटाओ बढ़ाओगे यहाँ पे तो ये घटेगा, ठीक है। ये यहाँ पे इसका मतलब हो गया, अगर यहाँ पे आर बढ़ा रहे हो आप तो ए क्या हो जाएगा हमारा, घट जाएगा, ठीक है, क्योंकि इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो जो रो है ना, इसका जो यूनिट देखो ओम मीटर होता है, ठीक है। इसका यूनिट क्या होता है, यूनिट होता है ओम मीटर, ठीक है, ओम मीटर हो गया। एंड यहाँ पे एक चीज और ध्यान रखो, यहाँ पे एक कंडक्टिविटी का फॉर्मूला होता है sigma is equal to one upon A, conductivity sigma is equal to one upon, यहाँ पे रो आ, ये होता है भाई rho is equal to one upon sigma, इस तरीके से ये होता है। देखो sigma is equal to one upon rho होता है, ठीक है, ये होता है भाई। तो आप देखो यहाँ से हमारा क्या है मेन चीज देखो यहाँ पे, हम्म यहाँ पे देखो ध्यान से देखिएगा, और रो का मान आप निकालेंगे, ये रो का मान अगर यहाँ से निकालोगे आप तो वन अपॉन सिग्मा हो जाएगा। सिग्मा क्या होता है यहाँ पे, यहाँ पे कंडक्टिविटी है, कंडक्टिविटी क्या होती है भाई हिंदी में पता नहीं। अब यहाँ पे देखो ये वाला जो मान है मैं यहाँ पे मान लो रखता हूँ, ठीक है, तो आर ए इस वाले समीकरण को मैं देखता हूँ, ये इस इधर चला जाएगा, आर ए बराबर रो एल, रो एल बचेगा, तो मैं रो का मान रख दूँ वन अपॉन, तो आर ए रो का मान रखो वन अपॉन सिग्मा और एल हो जाएगा, तो एल बराबर क्या निकल जाएगा हमारा आर ए सिग्मा। ये क्वेश्चन सीधे डायरेक्टली पूछा गया था लास्ट बार रेलवे में, ठीक है, ये क्वेश्चन सीधे पूछा गया था रेलवे में भाई। तो जितने भी क्वेश्चन मैंने बने हैं इससे बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब यहाँ पे एक और क्वेश्चन बनेगा, देखो क्या है, जो रो है ना ये, ठीक है, ये क्या करती है, धातु की प्रकृति पे और ताप पर निर्भर करती है, ठीक है, प्रकृति और टेम्परेचर, टेम्परेचर पर निर्भर करती है, लेकिन यहाँ पे आपको देर लंबाई और एरिया पर निर्भर नहीं करती, ठीक है, लेंथ और एरिया पर डिपेंड नहीं होती है, ठीक है, डिपेंड्स नहीं होती, तो चीज़ें समझ में आ गई होंगी, I hope आपको चीज़ें समझ में आ गई। देखो कराने के लिए मेरे पास अभी बहुत डेटा है, अभी रुक जाइए, जाइए नहीं, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं आपको लिख के लेके आया हूँ सारी चीज़ें, बहुत देर में लिखी है भाई, एक घंटा हो गया मुझे लिखते लिखते। मैं इनका डाल लूँ इसमें। देखो ये रेजिस्टिविटी है, प्रतिरोधकता, यूनिट होता है ओम मीटर। यहाँ पे इसका फॉर्मूला होता है R is equal to rho L by A. तो रेजिस्टिविटी जो है वो रो है यहाँ पे, ठीक है। और rho R is equal to rho L by, यहाँ पे आर प्रोपोर्शनल है वो रो के है, आर प्रोपोर्शनल है एल के, ठीक है। और आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल ए है, अगर आर बढ़ाओगे तो ए घटेगा, ठीक है। ए अगर बढ़ाओगे तो आर यहाँ पे आर बढ़ेगा, इस तरीके से हो जाएगा। लिख दिया आर बढ़ाओगे तो ए घटेगा, मतलब इनवर्सली प्रोपोर्शनल आर बढ़ा रहे हो तो ए घटेगा, अगर ए बढ़ा रहे हो तो आर घटेगा, इस तरीके से हो जाएगा। अब देखो कंडक्टिविटी जो होती है sigma is equal to one upon rho होता है, और यहाँ से आप इसका मान निकालोगे, ठीक है, रो का, तो वन अपॉन सिग्मा हो जाएगा। तो इसका वैल्यू आप इसमें रख दो, इसमें मैंने रखा तो L is equal to R A sigma, इस तरीके से इक्वेशन एक बन गई जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आती है सीधे डायरेक्टली। तो ये जो रो है प्रकार, इसकी प्रकृति, धातु की प्रकृति, ठीक है, धातु यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, धातु, धातु मतलब मेटल, मेटल के नेचर पर, प्रकृति पर और टेम्परेचर पर निर्भर करता है, डिपेंड होता है, मतलब कि लेंथ और एरिया पर डिपेंड नहीं होता है, ठीक है। ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट मैं बता रहा हूँ अभी, ठीक है, मैं इनका डाल लूँ इसमें। अब देखिए यहाँ पे हम बात करते हैं कंडक्टेंस। कंडक्टेंस का फॉर्मूला पूछा जाता है आपको। कंडक्टेंस होता है चालकत्व, ठीक है। यहाँ पे जी बराबर वन अपॉन आर होता है, ठीक है, बस इतना याद रखना है। इसकी यूनिट देखो मोहो होती है, एम एच ओ, ठीक है, ये इसकी यूनिट होती है, या इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। चलो अब यहाँ पे हम कंडक्टिविटी के अब जो होता है सीमेन होता है, इसका यूनिट और लिख दे रहे हैं, जैसे आपको कोई दिक्कत नहीं हो, ठीक है। कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी होगी आपकी चालकता, ठीक है, इसको किससे करते हैं, सिग्मा से। यहाँ पे देखो sigma is equal to one upon rho हो जाएगा। यहाँ पे जो यूनिट होगी इसकी वो देखो ध्यान से क्या हो जाएगी, यहाँ पे ओम, यहाँ पे देखो यहाँ पे हो जाएगी ohm minus one metre minus one, एक तो ये हो गई। इसके बाद देखो मोहो, मोहो मीटर माइनस वन हो जाएगी, एंड सीमेन हो जाएगा, ठीक है, सीमेन, ये सबसे ज्यादा पूछा जाता है, सीमेन मीटर माइनस वन, ठीक है। एंड इसके बाद फ्यूज वायर आपको पूछा जाता है, फ्यूज वायर, फ्यूज वायर, तो फ्यूज वायर का जो मटेरियल होता है वो किसका बना होता है भाई, तांबा टिन सीसा, तांबा टिन सीसा, मतलब कॉपर, लेड एंड यहाँ पे टिन हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से बना होता है। तो इसका जो फ्यूज वायर का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो कम होता है, ठीक है। मेल्टिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट जो होगा वो कम होता है, कम मतलब लो होता है इसका, क्योंकि आपने पता है कि फ्यूज वायर जैसे लगा होता है कहीं बोर्ड में, जैसे ज़्यादा लाइट आ जाती है तो वो, वो गल जाता है, ठीक है। तो मेल्टिंग पॉइंट क्या होगा, मतलब जो गलनांक बिंदु होगा वो कम होगा, एंड यहाँ पे रेजिस्टेंस जो होगा, रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस होगा वो ज़्यादा होगा, ठीक है, ये चीज़ होगी। तो ये इंपॉर्टेंट है सारे, आपको लग रहा होगा ये फालतू की चीज़ें हैं, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, किसी भी एग्जाम में आप बैठोगे ना तो यहाँ से पक्का आपको क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। अब हीट, हीट का एक क्वेश्चन पूछा जाता है आपको, हीट, हीट मतलब हीट जनरेट, ऊष्मा का जनरेट होता है ना, ऊष्मा का, तो यहाँ पे तीन फॉर्मूले बनते हैं, H बराबर आई स्क्वायर आर टी, ठीक है, दूसरा बनता है H बराबर वी आई टी, एंड तीसरा बनता है यहाँ पे H बराबर V into Q. ये तीनों फॉर्मूले बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें सबसे ज्यादा ये फॉर्मूला, सबसे ज्यादा पहले वाला फॉर्मूला सबसे ज्यादा चलता है, ठीक है। एंड उसके बाद इलेक्ट्रिक पावर देखो, इलेक्ट्रिक पावर, इलेक्ट्रिक पावर जो होती है P बराबर वी आई होता है, ठीक है, P बराबर वी आई होता है। आपको पता है V बराबर I R होता है, ठीक है, P बराबर I R होता है। तो यहां से आप क्या करोगे, P बराबर वी आई हो गया, तो I बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पे, V upon R होता है। तो I का मान तुम यहाँ पे रख दो, देखो रखो क्या निकलेगा, I बराबर V upon R यहाँ पे रख दो, तो P बराबर क्या हो जाएगा, V square upon R. तो ये भाई ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है बहुत ज़्यादा, ये फॉर्मूला है, ठीक है, डायरेक्टली। चलो ये चीज़ें हो गई। इसके बाद हम देखते हैं आगे। इसके बाद देखो एक किलोवाट घंटा पूछा जाता है आपको, एक किलोवाट, ठीक है, आवर, हिंदी में भी लिख दे रहा हूं, किलोवाट घंटा, ठीक है, एक किलोवाट घंटा पूछा जाता है, तो एक हजार वाट ये हो गया अपना, एक हजार वाट घंटा हो जाएगा, वाट घंटा, ठीक है, जो भी बनेगा वो पॉइंट यहाँ से बन रहे हैं। उसके बाद देखिए एक हजार into thirty six into hundred, ठीक है, यहाँ पे वाट सेकंड हो जाएगा, वाट सेकंड, यहाँ पे एक और बनेगा three point six into ten to power कितना हो जाएगा, सिक्स वाट, वाट सेकंड हो जाएगा। एंड यहाँ पे एक और बनेगा three point six, three point six into ten to power कितना हो जाएगा, सिक्स यहाँ पे जूल हो जाएगा, ठीक है, ये हो गया। एंड इसके बाद एक और बनता है वो नंबर ऑफ यूनिट हम कैसे निकालेंगे, नंबर ऑफ यूनिट, कभी बिजली का यूनिट निकाले हैं नंबर ऑफ यूनिट उसकी बात कर रहा हूं, तो उसका फॉर्मूला देखो क्या होता है, वाट, वाट घंटा दिन, घंटा इंटू दिन अपॉन वन थाउजेंड, ठीक है, watt hour and day upon one thousand, ये नंबर ऑफ यूनिट का एक फॉर्मूला होता है, यहाँ से आप निकाल सकते हो, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको बता दूं, एक हज़ार वाट और दो हज़ार वाट के दो उपकरण हैं, ठीक है, चार घंटे उपयोग होते हैं, तो कितने दिन, दस दिन में कितनी खपत होगी, मतलब दस दिन में कितने यूनिट बन जाएंगे। तो इस तरीके से देखो एक हज़ार और दो हज़ार के वाट हैं, तो एक हज़ार हम कर लेंगे प्लस दो हज़ार कर लेंगे, ठीक है, प्लस इंटू घंटा कितना है, चार घंटे हैं तो चार घंटा होगा, इंटू दस हो जाएगा, एंड यहाँ पे हो जाएगा एक हज़ार। तो कैलकुलेशन कर लेना भाई, यहाँ पे तीन हज़ार ये हो जाएगा, चार इंटू दस इंटू एक हज़ार, तो एक हज़ार से काट देना, ठीक है, यहाँ पे एक सौ बीस यूनिट आ जाएगा। चलो एक और बता दूं, चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स का जो मात्रक होता है वो, वो पूछा जाता है यूनिट, वेबर या टेस्ला होता है, वेबर होता है, वेबर या यहाँ पर तो टेस्ला पर मीटर स्क्वायर, टेस्ला, ठीक है, पर मीटर स्क्वायर, पर मीटर स्क्वायर हो गया, ठीक है, ये क्वेश्चन बन गए। अब और देखेंगे भाई इंपॉर्टेंट, ठीक है, और देखता हूं और बताता हूं, ठीक है, इसको क्लीन कर दूं, देख लो पहले चल रहा है कि नहीं। अब देखिए ध्यान से, यहाँ पे आपको अगर बेकिंग सोडा का फॉर्मूला पूछा जाए, ठीक है, बेकिंग सोडा, बेकिंग सोडा का सबसे ज्यादा आता है इसलिए मैं आपको बता रहा हूं बस, बेकिंग सोडा, ठीक है, बेकिंग सोडा क्या होता है भाई, बेकिंग सोडा का फॉर्मूला जैसे सोडियम बाइकार्बोनेट इसको बोलते हैं, ठीक है, हिंदी में लिख रहा हूं भाई, सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है, ये पूछा जाता है। इसका जो होता है, या फिर खाने वाला सोडा भी पूछा कहते हैं इसको, खाने वाला सोडा। तो यहाँ पे देखो क्या होता है, N A H C O three, ठीक है, ये हो गया। एंड दूसरा आपको पूछा जाएगा, देखो यहाँ पे धावन सोडा होता है, दो ही सूत्र लिखा रहा हूँ, परेशान मत होइए। धावन सोडा मतलब इसको बोलते हैं अपन वॉशिंग सोडा भी बोलते हैं, ठीक है, वॉशिंग सोडा, तो वॉशिंग सोडा का क्या हो जाएगा, N two C O three, N two C O three ten H two O होता है, ठीक है, टेन एच टू ओ, ठीक है, टेन एच टू ओ होता है, जिसमें आप पूछ लेता है कभी कभी कि वाटर के मॉलिक्यूल कितने हैं, तो टेन है, ठीक है, टेन एच टू हो जाता है। उसके बाद देखो एक इंपॉर्टेंट चीज और बता दूं आपको, ध्यान से देखिएगा। कभी आपने परमाणु संख्या बराबर प्रोटॉन संख्या न्यूट्रॉन संख्या ये देखा है, ये सुना होगा आपने, ठीक है। तो देखो यहाँ पे एक फॉर्मूला बनता है, परमाणु संख्या, परमाणु संख्या बराबर प्रोटॉन, प्रोटॉन की संख्या बराबर इलेक्ट्रॉन की संख्या, ठीक है, इलेक्ट्रॉन की संख्या। ये भाई बहुत इंपॉर्टेंट करा रहा हूं मैं सारी चीजें। देखो तो Z बराबर क्या होता है, Z बराबर P बराबर E होता है, ठीक है, ये बनता है। अब यहाँ पे देखो द्रव्यमान संख्या पूछा जाता है आपसे, द्रव्यमान मतलब मास नंबर पूछा जाता है, द्रव्यमान संख्या, अभी हिंदी में भी लिखाऊंगा, ठीक है, इंग्लिश में। द्रव्यमान संख्या और प्रोटॉन की संख्या, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन होता है, तो क्या बन जाएगा यहाँ पे, A बराबर हो जाएगा यहाँ पे P plus N, ठीक है, ये सबसे ज्यादा पूछा जाता है आपको, ठीक है। अब अब एक और एक और आपको क्वेश्चन बता दूं, इंपॉर्टेंट है वो, फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम। फ्लेमिंग का दाएं हाथ, दाएं हाथ कौन सा, ये वाला है, तो आपको पता है इस तरीके से वर्क करती है। बस ये क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो मैं आपको बता दूं। आपकी जो मिडिल फिंगर तो ये है बीच वाली, और ये तर्जनी उंगली है, तर्जनी बोलते हैं इसको, ये अंगूठा हो गया। तो बस आपको क्या करना है, अंगूठा जो होता है फ्लेमिंग, फ्लेमिंग राइट हैंड, फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम, ठीक है। इसमें देखो अंगूठा जो होता है, अंगूठा ये याद कर लो बस, अंगूठा हो गया, एंड उसके बाद तर्जनी उंगली हो गई, तर्जनी उंगली, ठीक है, एंड उसके बाद मध्य उंगली, मध्य उंगली। तो भाई बस यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि अंगूठा किसको दिशा दिखाता है, तो अंगूठा जो चालक की दिशा होती है, ठीक है, चालक की दिशा, ठीक है, डायरेक्शन ऑफ कंडक्टर, कंडक्टर होता है। चुंबकीय क्षेत्र होता है तर्जनी उंगली, चुंबकीय चुंबकीय हो गया आपका मैग्नेटिक फील्ड, चुंबकीय क्षेत्र, ठीक है। एंड मध्य उंगली हो जाएगी वो धारा की दिशा हो जाएगी, मतलब करंट की डायरेक्शन दिखाएगा, धारा की दिशा। चलो ये चीजें हो गई यहाँ पे, ठीक है। और इनके बीच में जो एंगल होता है, ठीक है, इनका एंगल होता है ना, एंगल वो 90 होता है भाई, सब में 90 डिग्री का एंगल होता है सबके बीच में, ठीक है। ये चीजें हो गई, ओके। इसके बाद मैं कुछ और इम्पोर्टेंट बता दूं आपको, जिससे आपको चीज़ें क्लियर हो जाएं। कुछ केमिकल रिएक्शन भी आ रही हैं, तो आप चाहें तो देख सकते हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं। मैं आपको दो चीज़ और बता दे रहा हूँ इंपॉर्टेंट। जैसे मैं आपको बता दूं, यहाँ पे इसको क्लीन कर दे रहा हूँ, ठीक है। देखिए भाई, और देखो क्या है, जैसे मान लो कि कोई भी आपका जैसे वो है, कोई भी इक्वेशन है जिसमें आपको क्या हो रहा है, ऑक्सीजन जुड़ रहा है, ठीक है, ऑक्सीजन है, ठीक है, ओ फॉर ऑक्सीजन, ठीक है, ऑक्सीजन जुड़ रहा है, जुड़ रहा है, और उसके बाद एच हट रहा है, एच क्या आ रहा है, हट रहा है, मतलब ऑक्सीजन ऐड हो रहा है और एच है वो क्या आ रहा है, जा रहा है, हट रहा है। तो इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे ऑक्सीडेशन। ये भाई आता है सीधा सीधा क्वेश्चन, इसलिए मैं करा रहा हूं, ठीक है। एंड इसके बाद दूसरा क्या पूछता है, ओ क्या है वो आपका हट रहा है, हट रहा है मतलब या फिर निकल रहा है बाहर, ठीक है। एंड एच क्या हो जाएगा, यहाँ पे एच हट रहा है तो यहाँ पे एच जुड़ेगा, जुड़ रहा है, तो इसको क्या बोलेंगे भाई, इसको बोलेंगे रिडक्शन, ठीक है। ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है रिडक्शन, अपचयन बोलते हैं इसको, अपचयन हिंदी में। तो ये चीजें हो गई। इसके बाद आपको पता है कि कोई प्रिज्म होता है उसमें सात रंग निकलते हैं विबग्योर करके, जिसमें आर होता है उसकी तरंगदैर्ध्य वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है, एंड स्कैटरिंग ऑफ बैगनी रंग की सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है। ये बता दे रहा हूँ जैसे आपको चीज़ें क्लियर हो जाएं। जैसे आपका कोई प्रिज्म है, ठीक है, और आपको यहाँ पे कोई भी रेस जा रही है इस तरीके से, इसके बाद वो इस तरीके से निकलेगी, ठीक है। यहाँ पे सबसे ज्यादा मेन चीज आ जाती है, तो आर जो है ना, आर इसकी जो वेवलेंथ है, तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य होती है वेवलेंथ, वेवलेंथ वो क्या होती है भाई, सबसे ज्यादा होती है, ठीक है, ज्यादा, सबसे ज्यादा होती है। एंड इसकी त-, तो वेवलेंथ इसकी सबसे ज्यादा है तो इसकी सबसे कम होगी, ठीक है, वी की। यहीं पे वी की जो scattering of light, scattering, scattering of light मतलब क्या बोलेंगे इसको, बैगनी रंग का जो, अ, क्या बोलते हैं इसको, प्रकाश का प्रकीर्णन, ठीक है, प्रकीर्णन बोलते हैं, प्रकीर्णन होगा वो सबसे ज्यादा होगा यहाँ पे, ठीक है, ज्यादा। तो आप इससे दो क्वेश्चन निकलते हैं, देखो ध्यान से देखो, विबग्योर होता है, इंद्रधनुष के कलर होते हैं, ठीक है। आर जो होता है उसकी तरंगदैर्ध्य सबसे ज्यादा होती है, तरंगदैर्ध्य, ठीक है, तरंगदैर्ध्य इसकी ज्यादा होगी तो इसकी कम होगी वी की, ठीक है। यहीं पे देखो प्रकाश का प्रकीर्णन जो होगा वो सबसे ज्यादा होगा वी का, क्योंकि यहाँ पे बैंगनी रंग का जो प्रकाश होता है वो फैलता है, ठीक है। यहाँ पे आर का प्रकाश जो प्रकीर्णन होगा वो कम होगा, ठीक है। जो ये ज्यादा है तो ये कम होगी, अगर ये ज्यादा है तो ये कम होगी, दोनों चीजें अलग अलग है, ठीक है, ये चीजें हो गई। अब यहाँ पे और भी फॉर्मूले बनते हैं, वो देखो क्या है। एक होता है आपका डोबेराइनर का त्रिक सिद्धांत। अब प्रेडिक्ट टेबल जो चल रही है उसमें देखो डोबेराइनर जो, जो है, डोबे, ऐसी बता दूं क्या, देखो दो क्वेश्चन बता देना, दो तीन क्वेश्चन, जैसे आपको दिक्कत ना हो कोई भी, ठीक है, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे लिख ले रहा हूँ दो तीन क्वेश्चन सबसे ज्यादा है डोबेराइनर, एक तो ये हो गया, दूसरा हो जाएगा न्यूलैंड, न्यूलैंड, एंड यहाँ पे एक हो जाएगा उसके बाद मेंडलीफ, ठीक है, ये हो जाएगी। तो डोबेराइनर ने कौन सा सिद्धांत दिया था, त्रिक सिद्धांत, ठीक है, यहाँ पे लिख दे रहा हूं त्रिक, त्रिक सिद्धांत दिया था इन्होंने। कौन सा दिया था, जैसे एल I N A के करके था, L I N A K. And यहाँ पे न्यूलैंड ने जो दिया था वो अष्टक नियम दिया था, अष्टक नियम, ठीक है, अष्टक नियम दिया था। एंड यहाँ पे इनके आ, जो जो तत्व थे ना, एलिमेंट थे, वो कितने थे, छप्पन, छप्पन तत्व, छप्पन, फिफ्टी सिक्स एलिमेंट थे इनके टाइम पे। मेंडलीफ के टाइम पे क्या है भाई, मेंडलीफ के टाइम पे क्या है, मेंडलीफ की जो आवर्त सारणी है वो रासायनिक क्या था, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। ये पूछा जाता है मेनली आपसे सरणी है वो परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते क्रम में है, ठीक है। परमाणु द्रव्यमान, परमाणु द्रव्यमान, परमाणु द्रव्यमान क्या हो गया, atomic mass, atomic mass, mass के बढ़ते क्रम में, ठीक है। इस तरीके से ये क्वेश्चन बन जाएंगे। एंड सेल स्ट्रक्चर तो आपको पता ही होगा, सेल स्ट्रक्चर जो होता है के एल एम एन होते हैं सेल स्ट्रक्चर, उसमें आपका दो आठ आठ और अठारह होता है, ठीक है, बत्तीस होता है, दो आठ दो आठ अठारह बत्तीस, अठारह बत्तीस होता है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं। आवर्त सारणी में अठारह वर्टिकल कॉलम होते हैं, ये भी पता होना चाहिए आपको, ठीक है। एंड यहाँ पे और भी कुछ इंपॉर्टेंट बता दूं, जैसे फॉर्मूले और रह गए हैं, ठीक है, परेशान मत होइए, फॉर्मूले और बता रहा हूँ अभी, बहुत सारे फॉर्मूले हैं तो जाना नहीं है अभी, अभी तीन पेज और हैं, अभी बस थोड़ा दस मिनट और लगेंगे। देखो ये बहुत मेहनत से लिखे हैं भाई सारी चीज़ें, देखो यहाँ पे, हाँ यहाँ पे सारे अब मैं करवा दे रहा हूँ, ठीक है, आपको जो इम्पोर्टेंट है वो सारे करा दे रहा हूँ। जैसे मान लो कि आपको पूछा जाए इक्वेशन ऑफ मोशन पूछे जाए आपको, ठीक है, इक्वेशन ऑफ मोशन मतलब गति के समीकरण पूछा जाए आपको, ठीक है, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ भाई गति के समीकरण ये पूछा जाए तो आपको क्या हो जाएगा भाई, v बराबर u plus A T होता है, पहला समीकरण पूछा जाएगा। दूसरा होता है यहाँ पे s बराबर U T plus half A T square, ठीक है, t है भाई ये, ठीक है, t है। तीसरा हो जाएगा we square बराबर U square plus two A S हो जाता है, ठीक है, ये चीज़ हो गई। एंड आपको यहाँ पे और पूछा जाए जैसे मान लो फोर्स, फोर्स इसको बोलते हैं बल, F बराबर क्या होता है, एम ए होता है, जो कि second law of second law से होता है ये, ठीक है, न्यूटन का सेकंड लॉ। यूनिट क्या होती है इसकी, ये सबसे ज्यादा पूछा जाता है, यूनिट हो गई तो न्यूटन हो गई भाई, न्यूटन हो जाएगी, या फिर द्रव्यमान किलोग्राम होता है, किलोग्राम और मीटर पर सेकंड स्क्वायर हो जाता है, ठीक है। या फिर सीजीएस में इसको कैसे बोलेंगे, सीजीएस, सीजीएस में डाइन हो जाता है, डाइन, ठीक है, और वन न्यूटन ये हो जाएगा। एंड एक न्यूटन बराबर कितना हो जाएगा, एक न्यूटन बराबर जो हो जाएगा वो दस की घात पाँच डाइन हो जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एंड रॉकेट जो होती है, ठीक है, रॉकेट जो होती है भाई, रॉकेट होती है वो रेखीय संवेग संरक्षण के सिद्धांत पे काम करती है, ठीक है, रेखीय संवेग संरक्षण, रेखीय संवेग संरक्षण, ठीक है। तो आप, आप क्या है, देखो मैं बता दूं, law of conservation of linear momentum, ठीक है, law of conservation of linear momentum, ठीक है। ये, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है भाई बहुत ज्यादा, अगर क्वेश्चन आ गए तो मजा आ जाएगा भाई तुम लोगों के, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट देखो, इंपल्स, ठीक है, जैसे आप तो संवेग होता है, एक संवेग होता है, संवेग मोमेंटम, तो संवेग होता है वो P बराबर एम बी होता है, ठीक है, P बराबर एम बी होता है। यहाँ पे, यहाँ पे m बराबर क्या होता है, किलोग्राम मीटर पर सेकंड हो जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा। एंड आपको एक इंपल्स पूछा जाए, इंपल्स, इंपल्स होता है आवेग, आवेग पूछा जाए आपको तो I बराबर F इंटू टी होता है, ठीक है, I बराबर F इंटू टी हो जाएगा। तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा भाई, I बराबर F इंटू टी, ठीक है, क्या हो जाएगा, न्यूटन सेकंड हो जाएगा, इसका मात्रक हो जाएगा वो न्यूटन सेकंड हो जाएगा, न्यूटन सेकंड, ठीक है, ये चीज हो गई। और बता दे रहे हैं, चीजें तो बहुत सारी हैं बताने के लिए। देखो एक universal, universal law of gravitation जो होता है, यहाँ से नहीं पूछा जाएगा, जी का मान पूछा जाता है। एक तो जी होता है 9.81 मीटर पर सेकंड होता है, ठीक है, एक होता है जी, कैपिटल जी, उसका मान होता है six point six seven, six point six seven into ten to minus के इलेवन होता है, माइनस का eleven newton, newton metre square per kilogram square, metre square per kilogram square, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट वैल्यू हो गई, ठीक है। और बस थोड़ी देर और है, ठीक है, खत्म होने वाला है, बस थोड़ा सा एक पेज और है, इसके बाद मैं करा देता हूँ। चलिए देखिए, और देखो क्या है, आ, जैसे पृथ्वी का तो पता ही होगा, पृथ्वी ऊपर जाने पर जी का मान घटता है, नीचे जाने पर जी का मान घटता है, ठीक है। पोल्स पे क्या होता है, शून्य होता है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे या एस्केप वेलोसिटी वो होगी, वर्क की बात करेंगे, वर्क, वर्क होता है कार्य, ठीक है, कार्य W बराबर क्या होता है, F इंटू डी, ठीक है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट होता है, W बराबर होता है फोर्स बल इंटू डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट हो गया, ठीक है। मतलब अगर आप किसी कोई भी बॉडी है, ठीक है, एक मिनट रुकना, क्या दिक्कत है, इंक लग रहा है, फिनिश हो गई है तो थोड़ा सा डाल ले। देखो भाई यहाँ पे जैसे मान लो कि फोर्स कैसे लगेगा, ये कोई बॉडी है और बॉडी में आप क्या कर रहे हो, फोर्स लगा रहे हो, तो फोर्स लगा रहे हो, ये बॉडी यहाँ तक है मान लो, अगर ये बॉडी आपकी चल यहाँ तक मूव ना हो, ठीक है, मतलब डिस्प्लेसमेंट जो वो अगर आपका डी लगा है, डिस्प्लेसमेंट दूरी तक चला है, तभी आपका फोर्स, तभी आपका वर्क माना जाएगा, तभी आप वर्क करोगे भाई, ठीक है। और कोई भी इंसान जैसे फालतू में ऐसे खड़ा हुआ है, ठीक है, जैसे मैं मान लूँ एक ऐसे इंसान बना रहा हूँ, ठीक है, ये कोई ऐसा इंसान बना दिया मैंने, ये अपनी इसके हाथ पे ऐसे इस तरीके से मान लो, ठीक है, ये इस तरीके एक हाथ ये बना दिया, एक नीचे है, ठीक है, ये नीचे है, तो एक अपनी पोजीशन पे एक कोई भी वेट ले खड़ा है, वेट है ये, ठीक है, क्या है, वेट, तो ऐसी एक ही पोजीशन पर खड़ा हुआ है ये, तो भाई नो वर्क होगा यहाँ पे, कोई भी नहीं होगा, नो वर्क, ये आप ध्यान रखना, ठीक है, ये चीज हो गई। दूसरा क्या है, अगर किसी भी एंगल पे आप खींच रहे हो उसको, फोर्स लगा रहे हो, ठीक है, जैसे कोई बॉडी है और ये किसी एंगल पे आप खींच रहे हो, थीटा एंगल पे, तो W जो होगा, W बराबर F इंटू एस कर सकते हैं, ये डिस्प्लेसमेंट है वो D से भी लिख सकते हैं S से भी, तो D या फिर ऐसे कर लो D cos theta, ठीक है, ये लगता है, तो कुछ भी देगा वो थीटा बराबर कुछ भी दे दे तो आप कर सकते हो उस तरीके से, ठीक है, ये चीज हो गई वर्क। ओके, एक एनर्जी तो आपको पता ही होगा, के बराबर हाफ एम we square होता है, ये काइनेटिक एनर्जी होती है, कौन सी एनर्जी, गति ऊर्जा होती है, एंड you बराबर आपकी होती है एम जी एच। बस आपसे ध्यान रखना, इस पे पक्का क्वेश्चन पूछा जाएगा। जैसे मान लो v का, v को चार गुना कर दिया जाता है, मतलब चार गुना कर दिया जाए तो मतलब k कितना हो जाएगा, ठीक है, तो आपको पता है v अगर चार गुना कर दिया जाएगा तो भाई कितना हो जाएगा, v बराबर आपको क्या कर रहा है, चार गुना कर रहा है, तो v का पावर चार का पावर दो हो जाएगा ना, तो चार चौक सोलह, V को हम चार गुना कर रहे हैं, चार रख रहे हैं v का मान, तो चार चार सोलह, तो k जो हो जाएगी वो सोलह गुनी हो जाएगी, सोलह टाइम्स हो जाएगी, सिक्सटीन टाइम्स हो जाएगी, ठीक है, ये चीज हो गई, ये क्वेश्चन ये पूछा जाता है। ओके ठीक है, अब मैं एक लास्ट क्वेश्चन और बता रहा हूँ, वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, यहाँ पे बता रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे देखो, ये आपकी कोई पृथ्वी है, ये क्या है, अर्थ, अर्थ मतलब पृथ्वी, ठीक है, पृथ्वी है जिसमें हम रहते हैं। ये चंद्रमा है, चंद्रमा मतलब मून होता है, ठीक है। अब यहाँ पे चीजें समझना, देखो क्लियर करके बताऊंगा चीजें जो भी बिल्कुल सही हो जाएंगी, ठीक है। देखो आपका इस पे दे रखा है आपका जो भार है ना, भार, भार मतलब भार होता है वेट, वेट यहाँ पे दे रखा है आपका अठारह, कितना दे रखा है इस पृथ्वी पे आपका कोई भी भार दे रखा है वो अठारह है। इस वेट को आप यहाँ पे लेके जाओगे चंद्रमा पे, ठीक है भाई, कहाँ लेके जाओगे, यहाँ पे लेके जाओगे अठारह, ठीक है। तो आपका कितना हो जाएगा, अठारह बाई सिक्स हो जाएगा। चीजें क्लियर हो गई मतलब, ठीक है। अगर कोई भी पृथ्वी पे आपका जो भार है ना, वेट है, वो अगर अठारह है तो वहां पे जब जाओगे तो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका मून पे अठारह बाई सिक्स, ठीक है। ये चीज ध्यान रखना। तो आपको एक इक्वेशन बनती है, वो थोड़ा ध्यान रखिएगा, m बराबर यहाँ पे बनती है E into one upon six. आप इस तरीके से इसको याद कर सकते हो। जैसे मान लो कि मून पे आप निकालोगे ना तो पृथ्वी का एक बट्टे छह होता है, ठीक है। जैसे मान लो कि अगर यही अठारह यहाँ पे अगर है, अठारह यहाँ पे है, तो पृथ्वी पे लेके आओगे, ठीक है। मून पे कितना अठारह है, तो अठारह यहाँ पे लिखो और छह इधर आ जाएगा, तो ई का मान निकल आएगा, ई पे कितना है, तो आठ छह अड़तालीस की आठ हासिल चार, छह गन छह और चार दस, एक सौ आठ हो जाएगा भाई ई पे। चीजें क्लियर हो रही हैं कि नहीं? ये हो गई वेट की बात। अब हम बात करेंगे, देखो मैं इंक थोड़ा चेंज कर रहा हूं, अगर मिल जाए, इंक नहीं है कहीं, खो गई भाई, चलो यहाँ पे हो गई भार की बात। अब हम बात करेंगे यहाँ पे मास की, ठीक है। मास, मास होता है भाई, मास होता है मास, मास होता है द्रव्यमान, मास होता है द्रव्यमान। तो आपका द्रव्यमान जो दे रखा है, मान लो कि 80 केजी, 80 किलोग्राम आपका मास दे रखा है, तो यहाँ पे जो मास आप ले जाओगे तो 80 सेम रहेगा, सेम रहेगा। बताओ, चलो हो गया भाई, बताओ चीजें क्लियर हो रही हैं कि नहीं? ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, यहाँ से पक्का क्वेश्चन बहुत आता है भाई, हर बार क्वेश्चन, कहीं भी चले जाओ यार, रेलवे में चले जाओ, डीआरडीओ में चले जाओ, कोई भी भी एग्जाम दे रहे हो, फिजिक्स से अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा तो यहाँ से पक्का पूछा जाएगा। यहाँ कंफ्यूजन, अभी इसरो में भी क्वेश्चन पूछा था, और जिसने एग्जाम दिया होगा इसरो का, इसरो में यही क्वेश्चन सेम टू सेम पूछा था, ठीक है। तो कंफ्यूजन बस यही होती है यार, भार का क्या करें, तो एक याद कर लो ना, भार जो होता है वो एक बटे छह हो जाता है ऊपर जाके, ठीक है, बस भार याद कर लो, बाद बाकी कुछ कोई दिक्कत ही नहीं है, हटाओ अलग। तो ये सारी चीजें थी, बहुत देर हो चुकी होगी, मुझे नहीं पता कितना टाइम हो गया है, ठीक है। एक बार देख लेता हूँ वीडियो कितना टाइम हो गया है।
भाई मैंने तो सोचा था कि वीडियो बनेगा ज़्यादा पंद्रह मिनट का, अब वीडियो बन गया भाई छियालीस मिनट का वीडियो हो गया है, ठीक है। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। बहुत मेहनत करके मैंने पता है एक से डेढ़ घंटे उस पर लिखा है पेजों पे, जिससे आपको कोई भी चीज़ यहाँ पे मिस ना हो। सारी चीज़ें मैंने जल्दी जल्दी बता दी हैं, ठीक है। यहाँ से I hope आपको बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। अगर आपको अगर न्यूमेरिकल अगर आप पूछ लिए जाए तो आप न्यूमेरिकल यहाँ से पक्का कर दोगे। तो I hope, बस उम्मीद रहती है आप लाइक करोगे और सब्सक्राइब करोगे चैनल को। बहुत मेहनत करी है मैंने, आपको दिख ही रही होगी जहाँ तक है, ठीक है। कंटेंट बनाया है मैंने, ये सारा स्क्रीनशॉट ले सकते हो, पूरा स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। मैं क्लास का बाद बाद में स्क्रीनशॉट लेना, आप याद कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कल का, कल के लिए बेस्ट ऑफ लक सभी को, परसों के लिए बेस्ट ऑफ लक, जितना भी आपका एग्जाम चल रहा है। ये जो वीडियो है वो ITI वाले और सभी के लिए है ये, ठीक है। चलो तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं भाई। जय हिंद, जय भारत, खुश रहिए सभी लोग, अच्छे से एग्जाम दीजिए।